कि अधियुक्त करता हूं आप सभी लग मस्त होंगे इस वीडियो में बात कर रहे हैं कि हम अपने computer system के drive को कैसे हाइड करेंगे तो हम बात कर रहे हैं कि अपने computer system कर सकते हैं आप उसको आई बेटन पर जाकर करके देख सकते हैं दोस्तों मैं बात बना चाहूंगा अगरा अगरा हमारे channel पर नहीं है तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अगर सामने बताया कि हम सभी लो हम अपने computer system के drive को हाइड करेंगे तो मैं आपको दिखाता हूं महारे computer में आपर दो ड्राइब को हाइड करेंगा क्यूंकि हम लोग जानते हैं सी के अंदर computer system का सारा data होता है सी ड्राइब जिसको करते हैं और इसी के अंदर साफ्टर्य अगरे चाल होते रहते हैं लेकिन हम यहां पर ड्राइब को हाइड करेंगे चली मैं आपको दिखा देता हूं पहले computer की राइट क्लिक करेंगे और यहां manage का अप्शन देरा है इस पर जायेंगे कि इस पर जाने कपा थोड़ा सा वेट करना होगा इसको यहां पर आपको फिर disk management का अप्शन मिलेगा इस पर double click करिए अब यहां पर हमको दिख रहा है d drive अब यहां पर जायें इसको select करें right click करिए इसके बाद आपको अप्शन मिलेगा chain drive later यहां पर जाए इस पर जाने के बाद यहां से हम remove कर देंगे और yes करके छोड़ देंगे उसके बाद हम इसको close कर देते हैं चलिए अब मैं आपको computer खोल के दिखाता हूँ देखिए के वह एकी drive दिख रहा है देख रहा है आपको वापस लाने के लिए तो इसके लिए रन पर जाएंगे और टाइप करेंगे यहां पर दिए एस के डिस्क एम्जी एम्टी डाइट रसी यह थोड़ा साटकर तरीका है इससे इससे टारेक्ट हम पहुच जाते हैं अब क्या करेंगे यहां पर देखिए मारा दिखा रहा है कि कितने जीवी का है इस पर राइट क्लिक करिए और फिर इसी पर जाए चेंग ड्राइ में यहां पर आ गया है दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बता है एक बात बहुत चाहूंगा जब भी आप हमारी वीडियो एक रहे हैं गुट मॉर्निंग गुट नाइट श्रीयाकाल नमस्कार